चलिए, हाँ अभिषेक यही है, पूरा कर लेते हैं इसको। कहता है मिस्टर के के on a house municipal value दे रखा है, 60% portion let out monthly rent and remaining 40% portion occupied by him for own residence. तो सर दो घर हो जाएंगे। चलिए 60% एरिया और 40% एरिया, ये है let out, ये है सेल्फ ऑक्यूपाइड। कहता है म्युनिसिपल वैल्यू 450 है तो सब कुछ बढ़ जाएगा। तो 450 आप कैलकुलेटर लेके क्यों नहीं आते? कैलकुलेटर हाँ तो निकाल लो, और क्या कैलकुलेटर, इससे जल्दी नहीं होता। एग्जाम में आदत पड़ गई ना मोबाइल फोन की तो फिर दिक्कत हो जाएगी। 270 फटाफट बताते जाइए जो बच्चे ऑफलाइन वाले हैं। और 180। चलिए इसके बाद आगे कहता है ये construction of house continue from first में, यानी 1/5/2016 में हमने कंस्ट्रक्शन हमने स्टार्ट कर दिया। ऑन जुलाई 17 ही रेज अ हाउसिंग लोन, अभी लोन ले लिया इसने, 1 जुलाई में लिया लोन 2017 में, यानी नेक्स्ट ईयर एक हाउसिंग लोन लिया 4 लाख रुपए का और एट द रेट 10% के हिसाब से लिया। 40 लाख है, एक जीरो और बढ़ा देते हैं। From the State Bank of India he was completed दिसंबर 19, और ये घर दिसंबर 19, 31/12/2019 में घर कंप्लीट हो गया सर बनके। अगर ये घर इसका दिसंबर 19 में घर कंप्लीट हो गया बनके, तो सर पीसीपी जो काउंट होगा हम लोन से काउंट करेंगे ना, तो लोन हमारा घर स्टार्ट कब हुआ बनना मैटर नहीं करता, मैटर ये करता है कि लोन कब लिया गया। तो हमारे लिए लोन लिया गया सत्रह अठारह और बारह में बना अठारह उन्नीस, और उन्नीस बीस का जो सेशन था उसमें तो घर कंप्लीट ही हो गया, तो वो उसमें तो इंटरेस्ट अवेल कर चुके होंगे तो वो होगा ही नहीं। तो सत्रह अठारह में देखेंगे तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, पूरे नौ महीने, और इसमें बारह महीने, तो नौ और बारह कितने हो गए सर? नौ और बारह हो गए सर इक्कीस महीने। पीसीपी कहता है the house was completed December he incurred, और उसने क्या इनकर्ड किया? Following expense in respect of during the year, पचास हजार paid by way of municipal tax including पांच हजार इन रिस्पेक्ट ऑफ अठारह। सर पचास का पे किया लेकिन पांच हजार पुराने भी पे किए। रिपेयर कोई काम नहीं, ग्राउंड रेंट कोई काम नहीं, फायर इंश्योरेंस कोई काम नहीं। Compute his chargeable house property income during loan amount is outstanding. Sir loan amount outstanding है, तो हम पीसीपी का हम पहले इंटरेस्ट निकाल लें। पीसीपी का इंटरेस्ट होगा चार लाख चालीस लाख, टेन परसेंट दस बटे सौ गुना में इक्कीस बटे बारह इंटू में वन बाय फाइव, तो टेन परसेंट डिवाइडेड बाय बारह इंटू इक्कीस डिवाइडेड बाय पाँच, कितने आ गए? चौदह, एक चालीस आ रहा है, एक चालीस, यस एक चालीस। और करंट ईयर का भी स्टिल आउटस्टैंडिंग है, तो चालीस लाख के ऊपर करंट ईयर का दस परसेंट यानी चार लाख, तो पांच लाख चालीस हजार का ब्याज है, और ये पूरे घर के लिए है सर। चलिए सर, और कुछ दे नहीं रखा तो फेयर रेंट भी नहीं पता, कुछ भी नहीं पता। और जो let out किया है इसने वो छब्बीस हजार रुपये महीने के लिए किया है, तो सर कुछ नहीं पता यहाँ पे। फेयर रेंट हटाइए, स्टैंडर्ड रेंट भी नहीं पता, सीधा एक्सपेक्टेड रेंट सर इसके हिसाब से टू सेवेंटी होना चाहिए, और ये तो क्या ही लेट सेल्फ ऑक्यूपाइड है। ए ट्रिपल आर कितना है वो लिख लेते हैं। सर कहता है छब्बीस हजार, तो छब्बीस हजार इंटू में बारह, तीन बारह, जीएवी सर जीएवी तीन बारह और एक अस्सी। लेस म्युनिसिपल टैक्स, बताइए म्युनिसिपल टैक्स कितना पेड किया? पचास हजार, तो पचास हजार दो कैटेगरी में चला जाएगा। पचास हजार का सिक्सटी परसेंट तीस हजार, इसमें तो जाएगा नहीं, हटाइए इसे। तीन बारह माइनस तीस हजार टू एटी टू, ये जीरो रहेगा। NAV minus twenty four A और minus twenty four B, twenty four B हमारा टोटल बनता है पांच लाख चालीस हजार। अब पांच चालीस को दो भागों में बांटना है, साठ परसेंट तीन चौबीस और बाकी आ गया दो सोलह, लेकिन मैक्सिमम लिमिट कितना है? दो लाख। अगर आप इसका फोर्टी परसेंट निकालेंगे ना तो दैट इज दो लाख सोलह हजार आ रहा है, लेकिन मैक्सिमम लिमिट तो दो लाख ही है। तो two eighty two, sorry two eight two minus तीन चौबीस, हाँ जी, अच्छा ट्वेंटी फोर ए तो रह गया, चौरासी हजार माइनस तीन चौबीस, सर एक लाख छब्बीस हजार, एक छब्बीस छः सौ लॉस, और ये दो लाख रुपए का सर इधर लॉस। अगर आप आईएचपी पूछेंगे तो ये सर लॉस है और लॉस आ जाएगा एक छब्बीस छः सौ प्लस में दो लाख, तो लॉस जो बन गया तीन लाख छब्बीस हजार छः सौ बन जाता है हमारा लॉस। नहीं, आज न्यू चैप्टर अभी नहीं करेंगे, मेरा एक मैनेजमेंट अकाउंट का कोर्स है वो थोड़ा सा आज ख़त्म करना है, तो इस क्लास के बाद सीधा मैं उसी को ख़त्म करूंगा।
इसको और जो बच्चे टेन ईयर में कर रहे होंगे ना उसमें थोड़ा सा आंसर इस तरीके से करेक्ट कर लेना, वहाँ पे थोड़ा सा एरर रह गया दूसरे तरीके से कि सर मैंने दो लाख मैक्सिमम लिमिट करके कराया, आप इसको वैलिड मान लेना, ठीक है ना, इस तरीके से कर लेना।